Hello friends, welcome to my YouTube channel info safety. Friends, आज हम बात करेंगे Fire diamond के बारे में। Fire diamond और NFPA क्या होता है, इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। फ्रेंड्स, देखते रहिए हमारे इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक। Fire diamond को NFPA 704 भी बोलते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि NFPA 704 क्या है। National fire protection association NFPA और 704 इसका स्टैंडर्ड्स है, वर्जन है। यह एक स्टैंडर्ड्स है जो कि NFPA National Fire Protection Association United State के द्वारा बनाया गया है, जो कि fire and safety related standards, rule and regulation बनाता है। सबसे पहले इसको यूएस में ही फॉलो किया जाता था, लेकिन अब सभी देश में इसको फॉलो किया जा रहा है। NFPA 704 एक ऐसा स्टैंडर्ड्स है जिसमें हमें पता चलता है कि कौन सा मटेरियल कितना हजार्डियस है और उसमें रिस्क कितना है, और फिर उस रिस्क के अकॉर्डिंग हम कंट्रोलिंग मेजर यूज़ करते हैं। If risk is high our controlling measure should be high and if risk is low our controlling measure should be low. अब हम बात करेंगे NFPA को Fire diamond क्यों बोलते हैं। Fire diamond इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसका साइन और शेप डायमंड के शेप में होता है, जिसमें material related all essential information मिल जाता है, जिससे कि इमरजेंसी रिस्पांस टीम को, ईआरपी टीम को मटेरियल रिलेटेड सभी इमरजेंसी इंफॉर्मेशन मिलने से, जैसे कि मटेरियल के हेल्थ हैजार्ड के बारे में, Fire hazard के बारे में और रिएक्टिविटी के बारे में और स्पेसिफिक के बारे में ये पूरा जानकारी मिल जाता है, जिससे कि हमारे ईआरपी टीम को, इमरजेंसी रिस्पांस टीम को काफ़ी हेल्प होता है किसी एक्सीडेंट इंसिडेंट होने पर। अब किसी भी केमिकल के ऊपर इस तरह का साइनेजेस देखे होंगे, ये फोर कलर का बॉक्स होता है, इसका मन, मतलब क्या होता है इस वीडियो में हम बात करेंगे। NFPA का फोर कलर का एक बॉक्स होता है, उस बॉक्स में कुछ नंबरिक्स रहते हैं, कुछ अल्फ़ाबेटिक्स रहते हैं। आइए हम देखते हैं इस कलर कोडिंग का मतलब क्या होता है। ब्लू कलर होता है हेल्थ हैजार्ड के लिए, जो हेल्थ हैजार्ड कितना है, जीरो से लेके फोर नंबर तक इसका रिस्क लेवल रहता है, कितना हैजार्डियस है, ये नंबर में इसका आइडेंटिफिकेशन करते हैं। दूसरा रहता है रेड कलर का, जो रेड कलर बॉक्स में नंबरिक रहता है, इसका भी जीरो से फोर तक रहता है। और तीसरा येलो कलर रहता है, येलो कलर में भी नंबरिक रहता है और रिएक्टिविटी और एक्सप्लोजर का ये आइडेंटिफिकेशन कराता है। और चौथा वाइट कलर होता है जिसमें स्पेसिफिक हैजार्ड को आइडेंटिफाई कराता है।
ब्लू कलर के बॉक्स में ज़ीरो से लेके फोर तक आपको देखने को मिलेगा। ज़ीरो, वन, टू, थ्री या फोर तक ऐसे नंबरिंग रहता है। अगर ब्लू कलर बॉक्स में ज़ीरो है तो नॉर्मल मटेरियल है, वन है तो स्लाइटली हजार्डियस है, अगर टू है तो हजार्डियस है, थ्री एक्सट्रीम डेंजर है और फोर डेडली है। फोर और थ्री बहुत ही डेंजरस कैटेगरीज का ये मटेरियल है। इस तरह से फायर हैजार्ड में ज़ीरो है, रेड कलर बॉक्स में अगर ज़ीरो है तो विल नॉट बी बर्न, ये बर्न होने वाला नहीं है। अगर वन दे दिया है एबव 200 फ़ारेनहाइट के एबव इसका फ्लैश पॉइंट होता है, बर्निंग पॉइंट होता है। अगर टू है तो बिलो 200 फ़ारेनहाइट, इसका 200 फ़ारेनहाइट के नीचे इसका फ्लैश पॉइंट होता है। अगर थ्री है तो बिलो 100 फ़ारेनहाइट, 100 फ़ारेनहाइट टेम्परेचर के नीचे इसका फ्लैश पॉइंट होता है। और फोर होता है तो इसको बिलो 73 फ़ारेनहाइट, बहुत ही ज़्यादा थ्री फोर, इसमें भी थ्री और फोर बहुत ज़्यादा डेंजरस हज़ार्ड है, फायर हज़ार्ड है। इसका फ्लैश पॉइंट बहुत कम रहता है, थोड़ा सा भी टेम्परेचर ज़्यादा होने पे ये फायर हो जाता है। इस तरह से रिएक्टिविटी रहता है, ज़ीरो से लेके फोर तक रहता है। देन वाइट कलर बॉक्स में स्पेसिफिक हैज़र्ड रहता है, इसमें स्पेसिफिक हैज़र्ड में ओ एक्स वाई रहता है, ऑक्सीडाइजर रहता है, एसिड रहा तो ए सी आई डी रहता है, एसिड रहता है, ए एल के रहता है अल्कालिक रहता है, सी ओ आर है तो क्रॉसिव मटेरियल है, और डब्लू करके अंडरलाइन रहे तो यूज़ नो वाटर का सिंबल रहता है। इस तरह से इसका पूरा आइडेंटिफिकेशन लेवल तैयार हुआ है NFPA का, इसको पूरा NFPA 704 बोलते हैं। आइए हम कुछ एग्जांपल देखते हैं। ये मेथनॉल केमिकल होता है, इसका क्लासिफिकेशन है NFPA 704 का क्लासिफिकेशन है। इसमें ब्लू कलर हेल्थ हज़ार्ड है, उसका वन है, वन है तो स्लाइटली हजार्डियस है। अब रेड कलर में थ्री पॉइंट है, थ्री है तो इसका बिलो हंड्रेड फ़ारेनहाइट के नीचे इसका टेम्परेचर जाएगा तो फ्लैश पॉइंट होगा, बर्निंग पॉइंट होगा, इसलिए हाईली डेंजर है, इसमें फायर पॉइंट हाईली है। और येलो कलर में ज़ीरो है और वाइट कलर इसका बिल्कुल कुछ भी नहीं है, ये खाली है। इस तरह से अलग-अलग केमिकल्स का मटेरियल्स होता है जो NFPA ने बनाया है। और एग्जांपल हम देखते हैं, यहाँ पे दो केमिकल बॉटल है, एक में इथाइल अल्कोहल है और एक में एस्टोन है। देखिए दोनों पे अलग अलग लेवल है। इथाइल अल्कोहल में हेल्थ हज़ार्ड ज़ीरो है, फायर हज़ार्ड थ्री है, रिएक्टिविटी ज़ीरो है और ब्लैंक है ये वाइट। इस तरह से एस्टोन का बॉटल पे देखिए हेल्थ हज़ार्ड वन है, फायर हज़ार्ड थ्री है, रिएक्टिविटी ज़ीरो है और स्पेसिफिक हज़ार्ड भी इसका ब्लैंक है। इस तरह से NFPA लेवल का ये पूरा क्लासिफिकेशन हुआ है। आई होप कि NFPA 704 का पूरा हिस्ट्री आपको समझ में आ गया होगा। फ्रेंड्स, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.
गाइस, हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए रेड कलर का सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हमारा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। Guys, health and safety related आपके पास कोई भी क्वेश्चन या सजेशन है तो कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट जरूर करें, साथ ही साथ लाइक बटन को दबाना ना भूलें। And thanks for watching my video.